नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज देखने वाले हैं बीए पार्ट वन हिस्ट्री का, ये BA 2nd semester वालों के लिए, ठीक है। और लेक्चर नंबर सेकंड रहने वाला है, एमसीक्यू क्वेश्चनों का है और बहुत अच्छी प्रकार से हम देख रहे हैं। पहले वाले में थोड़ा अच्छा रिस्पांस मिला, ठीक है, और ज़्यादा रिस्पांस दीजिएगा, बहुत कम रिस्पांस है, ठीक है, क्योंकि अगर अच्छा आप रिस्पांस दोगे, अच्छे लाइक्स वगैरह करोगे तो आपको भाई वीडियो बनाने का जो अंदर से जुनून होता है, ठीक है, वो आता है। तो फ्रेंड्स अच्छी प्रकार से देखेंगे क्योंकि एक भी क्वेश्चन एग्जाम में बाहर ना जा पाए। तो आज का जो लेक्चर नंबर है वो सेकंड लेक्चर है, अच्छी प्रकार से देखना, थोड़ा सा डीपली पढ़ाऊंगा क्योंकि एक भी क्वेश्चन आपका बाहर ना जाए, ठीक है। तो बढ़ते हैं, आज का जो हो जाएगा वो हो जाएगा बीए पार्ट वन सेकंड सेमेस्टर वालों के लिए हिस्ट्री का हो जाएगा। आपको पता है दिल्ली सल्तनत कब से कब तक है, ठीक है। दिल्ली सल्तनत जो आती है तो अपनी आती है 1206 से लेकर 1526 तक, है ना, 1206 से लेकर 1526 तक पानीपत के युद्ध तक। उसके बाद होता है गुलाम वंश स्टार्ट होता है। गुलाम वंश कब तक रहता है? सत्रह सौ सत्तावन तक, ठीक है। तो इसके बारे में हम 1206 से लेकर सत्रह सौ सत्तावन तक यहां पर हम देखने वाले हैं, ठीक है। हमने जो पहला था अरबी आक्रमणकारी, जो अरब जो आए थे, ठीक है, उनको हमने देख रखा था, वो अगर नहीं देखा है तो बिल्कुल देख लेना, ठीक है। और इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में रखा है लिंक, वहां से डाउनलोड कर लेना, क्योंकि एक बार यहां पढ़ना है उसके बाद पीडीएफ से पढ़ना है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे की ओर, क्योंकि यहां पर पढ़ोगे थोड़ा डीपली होगा, तो आपको क्या है पीडीएफ से एक बार रिवाइज जरूर कर लेना है, पीडीएफ से एक बार रिवाइज जरूर कर लेना है, ध्यान रखना, ठीक है। बढ़ते हैं, आज का जो हमारा हो जाएगा सेकंड वाला हो जाएगा, फर्स्ट वाला हमारा हो चुका है, ठीक है। आज का होगा वो हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। मतलब आज से हम क्या देखने वाले हैं, आज का जो टॉपिक हमारा रहने वाला है वो रहने वाला है गुलाम वंश का। किसका? गुलाम वंश का रहने वाला है, ठीक है। आज का जो हमारा टॉपिक हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? गुलाम वंश का हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक और यहां से क्वेश्चन भी बार बार उठते हैं, है ना। तो बढ़ते हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में यहां से जानकारी थोड़ी सी हम लेंगे, क्योंकि ये टॉपिक है कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश है, ठीक है, गुलाम वंश संबंधित है। तो यहाँ पर कुछ डीपली फैक्ट्स भी देखेंगे। अब एक बात बताइएगा, यहाँ से हमारा जो कुतुबुद्दीन ऐबक जब आते हैं, सबसे पहले हमने क्या देखा, मोहम्मद बिन कासिम अरबी आक्रमण आक्रमणकारी आया। उसके बाद कौन आया? मोहम्मद गजनबी, जिसने सत्रह बार आक्रमण किया, सोमनाथ मंदिर पर एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में आक्रमण किया, ठीक है, वो भी हमने देखा। उसके बाद हम कहाँ गए थे? गौरी की ओर गए थे। अब गौरी के बाद जो उसका गौरी का गुलाम होता है, ठीक है, मतलब इसे खरीदा किसने था? गौरी ने खरीदा कुतुबुद्दीन ऐबक के लिए। तो अब ये गौरी का जो गुलाम होता है कुतुबुद्दीन ऐबक, वही क्या करता है, गुलाम वंश की यहाँ पर स्थापना कर देता है, ठीक है। तो हम कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में अब हम डिटेल में यहाँ पर पढ़ेंगे। तो एमसीक्यू क्वेश्चन है सारे के सारे आपके, देखिएगा। देखो बात करते हैं यहां से हमारी जो हो जाएगी दिल्ली की, ठीक है, कह सकते हैं दिल्ली सल्तनत क्या होगी, यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। तो मेरा मानना है जब आप पढ़ रहे हो तो थोड़ा सा क्या है दिल्ली के बारे में जानकारी होनी चाहिए, है ना, थोड़ी सी दिल्ली के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो इसी को हम देखेंगे सबसे पहले। तो बात कर देंगे यहाँ पर हेडिंग डाल लेना दिल्ली, क्योंकि ये क्या है थोड़े से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं। जब यहाँ पर हम पहुंच चुके हैं, दिल्ली से जा ही रहे हैं, तो दिल्ली को हम यहाँ पर देखते हुए चलेंगे। अब दिल्ली सल्तनत काल कब से कब तक रहा था, तो ये रहा था अपने 1206 से लेकर जब पानीपत का युद्ध हुआ था पहला, कब, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच 1526 में, है ना। तो दिल्ली सल्तनत का काल अगर पूछ ले तो ध्यान रखना 1206 से लेकर 1526 तक, जब तक पानीपत का युद्ध हुआ था, ठीक है। उसके बाद सत्रह सत्तावन हो जाएगा, वो हमने देखा ही है, है ना, वो जाए गुलाम वंश का 26 से लेकर सत्तावन। अब बढ़ते हैं आगे दिल्ली वंश के, दिल्ली सल्तनत के बारे में। दिल्ली जो थी, पहले हमारी दिल्ली राजधानी नहीं थी, ये आपको पता है ना। पहले हमारी जो राजधानी थी वो दिल्ली नहीं थी, पहले हमारी राजधानी क्या थी, कलकत्ता, कोलकाता कहते हैं, तो कोलकाता कर दो, ठीक है, कोलकाता। तो बात करते हैं सबसे पहले जो राजधानी हुआ करती थी वो कोलकाता हुआ करती थी। कहां पर? कोलकाता हुआ करती थी। और कब हुआ करती थी? ये हुआ करती थी 1772 में। 1772 ईस्वी में कोलकाता राजधानी बनाई गई थी। उस समय जो वायसराय हुआ करते थे, उस समय जो वायसराय हुआ करते थे वो कौन था? उस समय वायसराय कौन था? वॉरेन हेस्टिंग था। कौन था? वॉरेन हेस्टिंग। तो ये याद होने चाहिए, ठीक है। तो बात करते हैं कलकत्ता जो दिल्ली राजधानी थी, दिल्ली राजधानी बनने से पहले जो राजधानी भारत की हुआ करती थी वो कोलकाता हुआ करती थी ब्रिटिश के जमाने में, ठीक है। ब्रिटिश का जब यहाँ पर अधिकार था तब सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में वायसराय था वॉरेन हेस्टिंग। वॉरेन हेस्टिंग ने सत्रह सौ बहत्तर में दिल्ली, कोलकाता को भारत की राजधानी बनाया था। फिर आते हैं जॉर्ज पंचम। जॉर्ज पंचम आते हैं और आती हैं इनकी पत्नी थी मेरी। कौन? मेरी। जॉर्ज पंचम और मैरी भारत आते हैं कब? 1911 में। नहीं, 1911 नहीं होगा, 1911, 1911, हाँ 1911 ही ठीक है, 1911 में है ना। 1911 में कौन आते हैं? 1911 में आते हैं जॉर्ज पंचम और मेरी। कहां आते हैं? भारत। उस समय जो यहां का वायसराय हुआ करता था उस समय यहाँ का वायसराय कौन था? उस समय जो यहाँ का वायसराय था वो हो जाता है लॉर्ड हार्डिंग। ये बनते हैं क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ पर दिल्ली सत्र की बात हो रही तो कौन था? Lord Hardinge. लॉर्ड हार्डिंग जो हो जाता है वो जब हमारा जॉर्ज पंचम और मैरी जब भारत आए थे 1911 में, तो उस समय जो वायसराय हुआ करता था लॉर्ड हार्डिंग था, ठीक है। इसी के शासनकाल में दिल्ली को राजधानी बनाया जाता है। अब दिल्ली क्या होती है? राजधानी बन जाती है। कौन घोषणा करते हैं? जॉर्ज पंचम और मैरी आते हैं, वह कलकत्ता से कहां पर स्थानांतरित कर देते हैं राजधानी को? दिल्ली में। कब? 1911 में। इसकी डेट बहुत याद रखना है, डेट बहुत पूछता है। तो आपको क्या करना है, आपको याद कैसे करना है? बात करें यहां पर 11 है तो यहां पर लिख देना 11, फिर उसके बाद 12 12 लिख देना, कितना? 12 12। तो क्या हो जाएगा? 12 दिसंबर, 12 दिसंबर 1911, ठीक है। तो 12 दिसंबर 1911 में जो थी दिल्ली को राजधानी बनाया गया था जॉर्ज पंचम और मेरी के द्वारा। उसके बाद करते हैं उस समय वायसराय कौन था? उस समय वायसराय जो हो जाते हैं वो जाते हैं लॉर्ड हार्डिंग। ध्यान रखना, कंफ्यूज नहीं होना है। पहले 1772 में कलकत्ता राजधानी थी, उस समय वायसराय जो था वो कौन था? वॉरेन हेस्टिंग था। वॉरेन हेस्टिंग ने ही कलकत्ता को राजधानी 1772 में बनाया था। उसके बाद जॉर्ज पंचम आते हैं 1911 में, ठीक है, जो दिल्ली को राजधानी बनाते हैं। कहां से? कलकत्ता से स्थानांतरित करके दिल्ली को राजधानी बनाते हैं 1911 में। पूरी डेट याद करो तो 11 12 12, मतलब 12 दिसंबर 1911 में क्या होती है? दिल्ली राजधानी बन जाती है। उस समय जो वायसराय होते हैं वो कौन होते हैं? लॉर्ड हार्डिंग होते हैं। बस इतना ही यहां से फैक्ट्स था, वो हमने देख लिया, ठीक है। थोड़े से और हैं, अगर पूछ लेता है तो एग्जाम में, एग्जाम में पूछ लेता है कि शीतकालीन राजधानी, भारत की शीतकालीन राजधानी कौन सी है और भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी कौन सी है। तो बात करते हैं भारत की शीतकालीन राजधानी। भारत की शीत मतलब ठंडी कौन सी हो जाएगी? वो हो जाएगी धर्मशाला। कौन सी है? धर्मशाला है वर्तमान में। भारत की शीतकालीन राजधानी अगर पूछ ले तो कौन सी है? धर्मशाला। अगर वही पूछ ले भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी कौन सी है तो वो हो जाती है शिमला। कौन सी हो जाती है? शिमला। और दोनों की दोनों किस राज्य में है? तो ध्यान रखना दोनों की दोनों जो हो जाते हैं वो हिमाचल प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। दोनों की दोनों किस राज्य में है? धर्मशाला और शिमला, दोनों के दोनों हिमाचल प्रदेश में स्थित हैं, ठीक है। तो यहां से इतने क्वेश्चन बनते हैं बस। और हाँ, एक और बन जाता है कि बताइएगा जो दिल्ली का पुराना नाम था, दिल्ली का जो पुराना नाम हो जाता है वो कौन था? तो दिल्ली को राजधानी बनने से पहले क्या कहते थे? इंद्रप्रस्थ कहते थे।
इंद्रप्रस्थ। दिल्ली को राजधानी बनने से पहले क्या कहा जाता था? इंद्रप्रस्थ कहा जाता था। ठीक है भाई, अब बढ़ते हैं आगे की ओर। इतनी नॉलेज होनी चाहिए क्योंकि दिल्ली सल्तनत में हम जा रहे हैं, एंट्री कर रहे हैं, तो दिल्ली के बारे में थोड़ी सी नॉलेज तो हमारे पास होनी चाहिए, है ना। तो बात करते हैं, एक बार रिवाइज कर लें जो कि आपको याद हो जाए। दिल्ली 1206 से लेकर 1526 तक दिल्ली का कार्यकाल है, ठीक है, दिल्ली सल्तनत का। उसके बाद वायसराय आते हैं, वायसराय 1772 में कलकत्ता को राजधानी बनाते हैं। उसके बाद जो वायसराय वॉरेन हेस्टिंग था वो कलकत्ता को राजधानी बनाता है। उसके बाद जॉर्ज पंचम मेरी आता है 1911 में, जो दिल्ली को राजधानी बना देता है कलकत्ता से स्थानांतरित करके। डेट याद रखना 12/12/11, मतलब 12 दिसंबर 1911। वही बात करते हैं, उस समय कौन था जो वायसराय था भारत का, वो कौन होता है? लॉर्ड हार्डिंग हो जाता है। और शीतकालीन जो राजधानी है वो धर्मशाला, ग्रीष्मकालीन राजधानी है वो हो जाती है शिमला। दोनों की दोनों कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में। दिल्ली का पुराना नाम पूछ ले तो क्या हो जाएगा? इंद्रप्रस्थ। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे की ओर। अब हमारा आ जाता है टॉपिक कुतुबुद्दीन ऐबक। देखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। अब जो कुतुबुद्दीन था वो किस वंश का संस्थापक था? मतलब कुतुबुद्दीन ऐबक ने किस वंश की स्थापना की थी, या कह सकते हैं किस दिल्ली सल्तनत की स्थापना की थी, तो वो हो जाता है गुलाम वंश की स्थापना करता है। ये गुलाम वंश की स्थापना कौन करता है? कुतुबुद्दीन ऐबक करता है। तो यहां पर प्रथम और लास्ट आपको याद होने चाहिए, ठीक है, प्रथम और लास्ट क्या होने चाहिए आपको याद होना चाहिए कि गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था और अंतिम शासक कौन था। अगर गुलाम वंश का प्रथम शासक पूछ ले तो आपको बताना है, और गुलाम वंश का जो अंतिम शासक हो जाता है वो कौन था, इसको कमेंट बॉक्स में फटाफट छाप देना। अगर आपने थ्योरी वाइज मेरी क्लास देखी होंगी तो सारे के सारे आपको याद हुए होंगे, ठीक है। बात करते हैं जो प्रथम शासक हो जाता है वो कौन होता है, वो जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक, यही नाम है, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक। अगर बात कर लें जो अंतिम शासक था वो कौन हो जाता है, वो हो जाता है कैमूर्स भी कभी-कभी देखने को मिलेगा आपको, कैमूर्स भी कभी-कभी देखने को मिलेगा, और कभी-कभी आपको कैकुबाद भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। शहाबुद्दीन कैमूर्स, वैसे नाम शहाबुद्दीन कैमूर्स है, कभी-कभी आपको कैकुबाद भी देखने को मिल जाता है, तो ध्यान रखना यहां पे भी कै होगा, यहां पर भी कै होगा, ठीक है। कैसे कैकुबाद और कैसे कैमूर, दोनों नाम इसी के हैं। अब बढ़ते हैं आगे की ओर। प्रथम और अंतिम बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पर आगे भी देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, और आपके एग्जाम में भी देखने को ये मिलेगा ऑप्शन वाइज। देखेगा, बात करते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक की।
पहला है जो दिल्ली सल्तनत का प्रथम शासक था। जो दिल्ली सल्तनत थी, प्रथम शासक कौन था इसका? दिल्ली सल्तनत कब से कब तक थी? तो ये हो जाता है 1206 से लेकर 1206 से लेकर 1526 जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था तब तक, है ना। तो बात करते हैं दिल्ली सल्तनत का प्रथम शासक कौन था? मोहम्मद गजनबी, मोहम्मद गौरी, ऐबक या फिर हो जाता है बलबन। ये अभी हमने देखा है कि दिल्ली सल्तनत या फिर जो गुलाम वंश आता है, पहला ही वंश था दिल्ली सल्तनत का गुलाम वंश। इसकी स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहां देखा है दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई। दिल्ली सल्तनत की स्थापना कब हुई इसके बारे में आपको बताना है। पहला 1204, 1206, 1208, 1210। तो जब जो स्थापना पूछ रखी है तो अंतिम भी पूछ सकता है। अभी हमने बताई थी स्थापना हुई थी 1206 में और जो अंत हुआ था वो हुआ था 1526, गुलाम वंश की नींव पड़ी थी तब, ठीक है, सॉरी मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी थी तब, ठीक है, पानीपत के युद्ध के समय। तो बात करते हैं दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई कब? 1206 में, है ना। अगर वही बात कर ले कि दिल्ली सल्तनत की स्थापना कब हुई थी तो वह हुई थी 1206 में। अगर यहां पर एक और पॉइंट्स दे रखा है, अगर ध्यान से देखोगे तो, ठीक है, ध्यान से देखोगे तो ये 1210 है, क्या है? 1210 है। 1210 में किसकी मृत्यु होती है? कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो जाती है। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कब हो जाती है? इसकी मृत्यु हो जाती है 1210 में, चौगान खेलते हुए होती है, घोड़े से गिरकर। किससे? घोड़े से गिरकर चौगान खेलते हुए इसकी मृत्यु हो जाती है। तो कैसे याद करेंगे कि कौन से खेल से मृत्यु हुई थी? तो घोड़े के कितने होते हैं? चार पैर। चार पैर मतलब चौगान, ठीक है। तो बिल्कुल आपको याद रहेगा कि कुतुबुद्दीन ऐबक की देखो नींव पड़ी कब? नींव पड़ी 1206 में। घोड़े के कितने पैर? चार पैर। चौगान खेलते हुए मृत्यु और चार वर्ष ही बाद क्या होगी? मृत्यु। छह में अगर मैं चार जोड़ दूंगा कितना हो जाएगा? दस। हो गई ना मृत्यु। बिल्कुल घोड़े से याद रखना, बस घोड़ा याद है तो आपको बिल्कुल निकाल सकते हो कि चौगान खेलते हुए चार पैर होते हैं, चौगान खेलते हुए मृत्यु हुई थी, घोड़े से गिरकर मृत्यु हुई थी और चार वर्ष के बाद हुई थी। तो दिल्ली सल्तनत स्टार्ट हुई थी छह में, चार जोड़ देंगे हो जाएगा दस, हो गई मृत्यु। बिल्कुल याद हो गया। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु का कारण था। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु का कारण क्या था? घोड़े से गिरकर, हाथी से गिरकर, हत्या करके, या फिर हो जाता है नदी में डूबकर। तो अभी हमने क्या देखा था, इसकी जो मृत्यु हुई थी घोड़े से गिरकर हुई थी, चौगान खेलते हुए। किसको?
चौगान खेलते हुए इसकी मृत्यु हुई थी। और मृत्यु कब हुई थी? चार वर्ष के बाद। चौगान चार, घोड़े के पैर कितने? चार। दिल्ली सल्तनत स्टार्ट हुआ था छह में, चार जोड़ दो कितना हो जाएगा? बारह सौ दस। बारह सौ दस इसमें क्या हो गई? इसकी मृत्यु हो गई। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question की बात करते हैं, दिल्ली के किस सुल्तान को लाख बख्श कहा गया है? तो दिल्ली के किस सुल्तान को लाख बख्श कहा जाता था, ये आपको यहां पर बताना है, बताइएगा। मोहम्मद गौरी को, ऐबक को, इल्तुतमिश को या फिर बलबन को, बताइएगा। तो बात करते हैं मोहम्मद गौरी की। हमने क्या देखा, मोहम्मद गौरी जो था, मोहम्मद गौरी ने आक्रमण किया था किस पर? मैं कह सकते हैं पृथ्वीराज चौहान के बीच युद्ध हुए थे, इक्यानवे बानवे चौरानवे का हुआ था, है ना, इक्यानवे बानवे और चौरानवे, तराइन का प्रथम, तराइन का द्वितीय और चंदावर का हुआ था, है ना, पृथ्वीराज चौहान और गौरी के बीच, पृथ्वीराज चौहान और गौरी के बीच, पृथ्वीराज चौहान और जयचंद के बीच। तो बात करते हैं मोहम्मद गौरी, तो हमने देख लिया, इससे पहले पढ़ रखा है, तो ये तो होगा नहीं क्योंकि मोहम्मद गौरी को ऐसा कोई लाख बख्श नहीं कहा जाता है। वही बात करते हैं ऐबक को, बिल्कुल कुतुबुद्दीन ऐबक को ही क्या कहते हैं, लाख बख्श कहा जाता है। अगर बात करते हैं बलबन, बलबन को क्या देते हैं, बलबन को उलूग खां की उपाधि दी गई थी। किसकी? उलूग खां की। जो बलबन था उसे उलूग खां की उपाधि दी गई थी। ठीक है, तो इसे उलूग खां भी कहा, कहा जाता है किसको, बलबन के लिए। इसके बारे में डिटेल में देखेंगे लास्ट में, क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनेंगे तो कुछ क्वेश्चन छूटते हैं, उनको थ्योरी वाइज में देखेंगे लास्ट में, ठीक है, उन्हें लिख लेना। वही बात करते हैं इल्तुतमिश। इल्तुतमिश जो था वो कौन था? इल्तुतमिश जो था वो कहते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक का क्या था, गुलाम था। ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और जो कुतुबुद्दीन इल्तुतमिश था वो ऐबक का दामाद भी था, गुलाम भी था और क्या था, दामाद भी था। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारा कह रहा है अजमेर की मस्जिद ढाई दिन का झोपड़ा बनवाया था, किसने बनवाया था ये आपको बताना है। अजमेर में एक मस्जिद है ढाई दिन का झोपड़ा, इसको किसने बनवाया था आपको बताना है। मोहम्मद गजनबी, मोहम्मद गौरी, ऐबक या फिर बलबन। राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? बिल्कुल, तो यहां पर भी जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। इसने दो चीजों का निर्माण करवाया था, एक हो जाता है ढाई दिन का झोपड़ा और जो अजमेर में है, एक हो जाता है कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद। कौन सी? कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद हो जाती है, वो भी वो कहां पे है? दिल्ली में है। ठीक है, कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद जो कहां पे है? दिल्ली में है, वो भी किसने बनवाई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही बनवाई थी। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां देखा है ऐबक को दास के रूप में खरीदा था। जो ऐबक था, कुतुबुद्दीन ऐबक था, इसको दास के रूप में किसने खरीदा था ये आपको यहां पर बताना है।
बताइएगा भाई राइट आंसर क्या होगा? ऐबक को दास के रूप में किसने खरीदा था? फखरुद्दीन अब्दुल अजीज ने या फिर मोहम्मद गौरी ने या मोहम्मद गजनबी ने, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ऐबक से पहले कौन आता है? ऐबक से पहले आता है गौरी, तो इसे किसने खरीदा होगा? भाई गौरी ने खरीदा होगा। किसने? गौरी ने खरीदा होगा, क्योंकि सबसे पहले कौन आया था 712 ईस्वी में? वो आया था मोहम्मद बिन कासिम, अरबी आक्रमणकारी पहला था, ठीक है, जजिया कर उसी ने शुरुआत किया था। तो वो कौन आया था? मोहम्मद बिन कासिम। उसके बाद कौन आया? मोहम्मद गजनबी आया, जिसने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया 1025 ईस्वी में, ठीक है। उसके बाद कौन आता है? मोहम्मद गौरी, जो तराइन के युद्ध लड़ता है। उसके बाद कौन करता है? उसका गुलाम होता है कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक, जो गुलाम वंश की स्थापना करता है। तो ऐबक को दास के रूप में किसने खरीदा था? तो भाई मोहम्मद गौरी ने खरीदा था। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कह रहा है कि मोहम्मद गौरी ने ऐबक को सूबेदार बनाया। मोहम्मद गौरी जो था उसने ऐबक को सूबेदार बनाया। कब सूबेदार बनाया था ये आपको यहां पर बताना है। पहला दे रखा है 1190 में, बार ग्यारह सौ बानवे में, ग्यारह सौ चौरानवे में, ग्यारह सौ पिचानवे में। राइट आंसर क्या होगा? मोहम्मद गौरी ने ऐबक को सूबेदार बनाया था। सूबेदार देखो याद कैसे करें, याद कैसे, ट्रिक बताऊंगा। सूबेदार में आपको देखने मिलेगा दा से क्या बना सकते हैं? दो। दा से क्या बना सकते हैं भाई? दो। तो दो देख लो कहां पर है, ग्यारह सौ बानवे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा अपना बा, ठीक है भाई, right answer option number B हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां रखा है गुलाम वंश का जो शासनकाल है वो माना जाता है। गुलाम वंश का जो शासनकाल हो जाता है वो कब से कब तक माना जाता है, ये आपको बताना है। फटाफट आंसर दीजिएगा। पहला दे रखा है 1206 से लेकर 1228 तक, 80 तक, 1208 से लेकर 1290 तक, 1206 से लेकर 1290 तक, या फिर हो जाता है 1210 से लेकर 1290 तक। राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा, फटाफट कमेंट में छाप देना है। तो बात करते हैं इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1206 से लेकर 1290 तक, क्योंकि दिल्ली सल्तनत की जो नींव पड़ी थी वो किसने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही डाली थी। कब? 1206 में। तो इतना तो पता है 1206 से स्टार्ट होगा, तो दो तो ऑप्शन, दो तो ऑप्शन हमारे ऐसे ही कट जाते हैं ना, दो तो ऑप्शन हमारे ऐसे ही कट जाते हैं। अब बात करें याद कैसे करें, तो यहां पर देखो क्या है, 6 है, इसको सीधा कर दो, इसको मैंने सीधा कर दिया और लास्ट में लगा दो जी, यहां पर को 12 ही, ठीक है। तो बात करते हैं 1290, बिल्कुल आपको याद रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, फिर इसको बस उल्टा करना है, 6 को उल्टा करेंगे 9 बन जाएगा और लास्ट में 0 लगा देना। गुलाम वंश का अंत हमारे लिए पता चल जाएगा कि गुलाम वंश का शासनकाल कब से कब तक था, तो 1206 से लेकर 1290 तक। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहां रखा है ऐबक के शासनकाल में उसके प्रमुख प्रतिद्वंदी कौन थे? जो ऐबक का शासनकाल था उस समय इसके प्रतिद्वंदी मतलब कह सकते हैं अपोजिट पार्टी के कौन थे वो बताइएगा। पहला है नसरुद्दीन कुबैचा, फिर हो जाता है राजपूत, और हो जाता है तुम्हारा आगे ताजुद्दीन यदौला, यलदौला, या प्रताय, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल देखो बात करते हैं ऐबक के शासनकाल में किसके प्रमुख प्रतिद्वंदी थे? इसके प्रमुख प्रतिद्वंदी कौन थे, मतलब अपोजिट पार्टी में कौन थे? भाई राजपूत तो थे ही, पहली बात तो पता है आपको कि राजपूत तो लड़ते ही थे, है ना। उसके बाद करते हैं नसरुद्दीन कुबैचा भी था, तो ये भी हो जाएगा कौन? ताजुद्दीन यल्दोज। तो राइट आंसर क्या होगा? ये सभी थे। कौन थे? ये सभी हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या रहने वाला है? यहां रखा है मामलूक सुल्तान का अर्थ है। जो मामलूक सुल्तान है उसका अर्थ क्या है ये बताना है। स्वतंत्र सुल्तान, कथा कथित दास सुल्तान, या फिर दास सुल्तान, या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर क्या होगा? मामलूक सुल्तान का अर्थ है, बताएगा फिर राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल इसका तो राइट आंसर सोचा बिल्कुल राइट होगा ऑप्शन नंबर बी, कथा कथित दास सुल्तान। ठीक है, right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, ऐबक के दरबार में कौन से विद्वान रहते थे? जो ऐबक का दरबार था उसमें कौन विद्वान रहते थे ये आपको बताना है। पहला दे रखा है खिरज ए सॉरी फख्र ए मुदब्बिर, देखा है ना इससे पहले पहली वाली वीडियो में, याद होगा। आगे देखो हसन निजामी, पढ़ रखा है हमने। आगे देखो आ तथा बा दोनों, या फिर अमीर खुसरो। राइट आंसर क्या होगा? देखो बात करते हैं, इतना तो हमें पता है जो अमीर खुसरो हैं वो किसके दरबार में थे? ये अपने बलबन के दरबार में हो जाते हैं। किसके? अमीर खुसरो बलबन के दरबार में आता है, क्योंकि गुलाम वंश के बाद कौन की स्थापना होती है? खिलजी वंश की स्थापना। ठीक है, तो वही बात करते हैं, बलबन के दरबार में आता है। और जलालुद्दीन खिलजी के, जलालुद्दीन खिलजी के और अलाउद्दीन खिलजी के, और अलाउद्दीन खिलजी के। तो बात करते हैं किस किस के दरबार में आया था अमीर खुसरो, तो बलबन के, जलालुद्दीन के, जलालुद्दीन खिलजी के और अलाउद्दीन खिलजी के। कैसे याद करेंगे? खिलजी खिलजी मतलब खुश रहने की बात हो रही है भाई, खिल उठे, है ना। तो यहां पर खुसरो देखने को मिलेगा, ठीक है, खुसरो देखने को मिलेगा, बिल्कुल आपको याद रहने वाला है कि बलबन के दरबार में आए थे जलालुद्दीन खिलजी, खिलजी खिलजी वंश में आया होगा क्योंकि ये खुश रह रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से, तो ये तो अपना होगा नहीं, तो इसका मतलब ऑप्शन कौन सा हो जाएगा?
फख्र ए मुदब्बिर, क्योंकि ये गौरी के शासनकाल में भी था, ये हमने पहले पढ़ रखा है इससे पहले वाले वीडियो में, तो याद रहेगा फख्र ए मुदब्बिर और हसन निजामी पहले पढ़ रखा है, तो राइट आंसर दोनों हो जाएंगे, राइट आंसर हो जाएगा और बा दोनों। अगर कंटिन्यू वीडियो देखते रहोगे तो एक दूसरे रिलेटेड है सारे के सारे, ठीक है, तो कंटिन्यू देखना ही देखना है आपके लिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है फख्र मुदब्बिर, जो फख्र मुदब्बिर था ने शराजा ए, ध्यान रखो, ध्यान रखो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, सॉरी, देखा है शजरा ए संबत किस वर्ष लिखा था। अब हजरी संबत पूछ रहे तो मोहम्मद साहब ने देखा था ना हमने, दो सॉरी ग्यारह सौ बाईस था ना, ग्यारह सौ बाईस, हाँ वो वाला। तो बात करते हैं एक हजार बाईस होगा वो वाला, एक हजार बाईस, ठीक है। अब यहां पर देखो, यहां दे रखा है फख्र मुदब्बिर ने सजरा ए, सजरा ए अंसब किस वर्ष लिखा था, किस वर्ष लिखा था। एग्जाम में यही पूछ सकता है, ये भी पूछ सकता है कि सजदा ए जो अंसब है वो किसने लिखा था, तो ये भी आपको याद होने चाहिए किसने लिखा था, फखरे, फखरे मुदब्बिर ने लिखा था। किसने? फखरे मुदब्बिर ने लिखा था। कैसे याद करें? फख्र, मुझे फख्र है। अब बंदे को फख्र कब होता है भाई? जब वो अपने देश के लिए शहीद हो जाए, है ना, यही तो होगा, फख्र तभी होगा उसके लिए। तो देश के लिए क्या हो जाए? शहीद हो जाए। तो फख्र, अब देश के लिए शहीद हो रहा है भाई, क्या होगा भाई? कोई ना कोई या तो कोई टेररिस्ट आएगा, तो कहते हैं ना बहुत बर्बरता करते हैं, कोई अंग काट के ले आते हैं, कुछ भी करते हैं, तो आपको अंग देखना है बस। तो अंश यहां आपको देखने को मिलेगा, अंश क्या देखने को मिलेगा? अंश। बिल्कुल याद रहेगा कि फख्र जो मुदब्बिर ने किसको सजरा ए अंसब किस वर्ष लिखा है, तो सजरा ए अंसब लिखा किसने है ये तो है पता गई, किसने? फख्र मुदब्बिर ने, ठीक है भी। अब लिखा कब है वह देखना है, बारह सौ चार, बारह सौ पांच, बारह सौ छह, बारह सौ दस। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा? माइंड चलाया नहीं चलाया? माइंड चलाया होगा तो बिल्कुल आंसर, क्योंकि फख्र ए मुजब्बिर किसमें था? गौरी के शासनकाल में था। किसके? गौरी के शासनकाल में। तो जब दिल्ली सल्तनत की स्थापना होगी तब ये इसकी स्थापना करेगा, इसका मतलब हो जाएगा बारह सौ छह। क्या हो जाएगा? बारह सौ छह। थोड़ा सा दिमाग लगाया, राइट आंसर, ठीक है, थोड़ा सा दिमाग लगाया, राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, दे रखा है कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कुतुबुद्दीन ऐबक था ने अपना पहला वजीर किसे बनाया था? पहला वजीर किसे बनाया था ये देखा है यहां पर, जो कुतुबुद्दीन ऐबक था उसने अपना पहला वजीर किसे बनाया था, बताइएगा।
फखे मुदब्बिर, ईसामी, हसन निजामी, अमीर खुसरो। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या रहने वाला है अभी? हाँ बताइएगा राइट आंसर क्या होगा? निकाल दिया ना? अरे निकाल दिया भाई, ट्रिक है इसकी भी, ठीक है। तो बात करते हैं कुब्बत सॉरी कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपना पहला वजीर किसे नियुक्त किया था? तो वजीर में आपको देखना है पहला वर्ड होगा बा। क्या होगा? पहला वर्ड बा, और यहां पर भी देख लेना बा। तो राइट आंसर क्या होगा? फखरे मुजब्बिर। कौन? फखरे मुजब्बिर। क्यों बनाया था इसे? इसे क्यों बनाया था? क्योंकि ये मोहम्मद गौरी के शासनकाल से संबंधित था। जैसे ही मोहम्मद गौरी के शासनकाल संबंधित है तो ऐसे याद रखना कि जैसे ही यहां पर आएगा तो इसे कोई ना कोई पद दिया जाएगा। अब पद क्या दिया गया? वजीर बना दिया गया। बा से वजीर, बा से मुजब्बिर, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, देखो हर चीज को याद कराते चलता हूं जो कि एग्जाम में बिल्कुल कंफ्यूजन ना हो, एक भी क्वेश्चन बाहर ना जा पाए, ठीक है। आगे देखते हैं, यहां दे रखा है ऐबक में तुर्कों की निर्भीकता। जो ऐबक थे, कुतुबुद्दीन ऐबक थे, उनमें तुर्कों के प्रति निर्भीकता एवं एक ईरानी की उदारता और सभ्यता मिश्रित थी। किसका कथन है यह बताना है कि वह ईरानियों से, तुर्कों से क्या कर, क्या कर सकता था, क्या करता था? उदारता और सभ्यता रखता था, और जो वगैरह जो हिंदू यहाँ के थे उन पर अत्याचार करता था, ठीक है, ये प्रकार से कह सकते हैं। तो ये जो मिश्रित, जो मिश्रित थी वो किसकी कथन है, सॉरी ये किसका कथन है ये आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। हसन निजामी का, या फिर डॉक्टर हबीबुल्लाह का, या अमीर खुसरो का, या फिर अमीर हसन का, बताइएगा। राइट आंसर बताओ क्या होगा। पसीना आ रहा, रुकिएगा थोड़ा सा भाई, बिल्कुल है ना, बिल्कुल बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर अपना रहने वाला है वो हो जाएगा कौन सा? नाम उदारवाद। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, उदारवाद की बात हो रहा है तो हबीबुल्लाह। कौन था भाई? हबीबुल्लाह, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। ऐबक में तुर्कों की निर्भीकता और एक ईरानी की उदारता और सभ्यता मिश्रित थी, किसका कथन है? तो यह हो जाता है हबीबुल्लाह का। किसका? हबीबुल्लाह का हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ट्रिक नहीं, इसकी ट्रिक आपको बना लेना है, ठीक है, जैसी बने उल्टी सीधी बना लेना इसकी। आगे बढ़ते हैं, यहां रखा है कुतुबुद्दीन को कहां दफनाया गया था? कुतुबुद्दीन को कहां दफनाया गया था? आपको पता है चौगान खेलते हुए मृत्यु हुई थी, ठीक है, घोड़े से मृत्यु हुई थी, अच्छा, कब हुई थी? चार वर्ष के बाद 1210 में। अब दफनाया कहां गया? क्योंकि जब कुतुबुद्दीन ऐबक था, जब गुलाम वंश की स्थापना की थी, तो उस समय जो गुलाम वंश की राजधानी इसने बनाई थी वो बनाई थी दिल्ली, आ, राजधानी जो बनाई थी वो बनाई थी लाहौर। कहाँ बनाई थी? लाहौर, ठीक है। और लाहौर में इसे क्या हुआ था? दफनाया गया था। इसकी राजधानी में ही दफनाया गया था। कहाँ पर? लाहौर में। तो बहुत ध्यान से याद रखना है कि जो कुतुबुद्दीन ऐबक है उसे कहाँ दफनाया गया था? जहां उसने राजधानी बनाई थी, कहां पर? लाहौर में, वहीं इसे दफनाया गया था। अब इल्तुतमिश आता है, जो इसका दामाद होता है इल्तुतमिश, वो क्या करता है? राजधानी परिवर्तित कर देता है। कहां से? लाहौर से। लाहौर से कहां ले जाता है? दिल्ली ले जाता है ना। जो इल्तुतमिश है वो राजधानी कहां ले जाएगा? जब यहाँ पर आ, इसका एक बेटा होता है, उसके बारे में लास्ट में देखेंगे डिटेल में, ठीक है। लास्ट में पढ़ेंगे थोड़ा सा, वो डिटेल बहुत जरूरी है आपके लिए। अगर वो नहीं पढ़ोगे तो एग्जाम बच भी सकता है। मैं आपको डीपली पढ़ा रहा हूं कि एक भी क्वेश्चन, क्योंकि आपका ये बहुत डीपली दे रखा है, वहीं से दे रखा है सब कुछ, मगर कुछ पॉइंट्स जो हैं क्योंकि काट रखे हैं इन्होंने, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक एक पॉइंट्स को कवर करेंगे, ठीक है। तो बात करते हैं कौन सा हो जाएगा, लाहौर हो जाएगा। लाहौर में से दफनाया गया था, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? लाहौर में। आगे बढ़ते हैं, देखो बात करते हैं किसने इल्तुतमिश को सुल्तान, इल्तुतमिश आ गया देखो, है ना, इल्तुतमिश को सुल्तान सईद कहा है। किसने इल्तुतमिश को सुल्तान सईद कहा है? किसने कहा है ये आपको बताना है। किसने कहा है? पहला मिनहाज ने, इसामी ने, इब्न बतूता ने, अमीर खुसरो ने। किसने कहा है भाई? बताएगा भी राइट आंसर क्या होगा, बताएगा, याद करा दें, है ना, याद करा दें, ठीक है भाई, याद करा देते हैं। तो बात करते हैं इल्तुतमिश, किसी को मिस करने की बात हो रही, किसी को मिस करने की। और किसी को मिस करते हैं तो किससे करते हैं भाई? मन से करते हो, है ना, मन से करते हो मिस, दिमाग से नहीं करते हो, मन से करते हो याद कि भाई कहाँ है, है ना, मन से, ठीक है। तो मन से क्या करते हैं उसे मिस। जब कोई छोड़कर चला जाता है मतलब शहीद हो जाता है, शहीद, यहां पर भी आपको शहीद मिलेगा, तो बिल्कुल याद रहेगा कि सुल्तान सईद किसे कहते हैं, तो इल्तुतमिश को। क्यों? क्योंकि मिस करते हैं किसे, जो शहीद हो जाता है बंदा, है ना, जो शहीद हो जाता है उसे मिस करते हैं। तो बिल्कुल याद रहेगा कि मिस और शहीद। अब देखो, अब जब शहीद हो जाता है तो किससे मिस करते हो? मन से। तो मन कहां छुपा हुआ है देख लो, मन।
माँ और ना मन। तो राइट आंसर मिनहाज। किसने कहा है? किसने इल्तुतमिश को सुल्तान सईद कहा है? तो वो कहा है मिनहाज ने। किसने? मिनहाज ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और जिस किसी को पीडीएफ डाउनलोड करना है वो डिस्क्रिप्शन में रखा है लिंक, वहां से डाउनलोड कर लेना, कर लेना, क्योंकि एक बार यहां पढ़ना है और फिर वीडियो से उससे पीडीएफ से पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि बार बार रिवाइज नहीं कर पाओगे इसके लिए, तो इसलिए पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, क्योंकि उससे रिवाइज करते रहना, ठीक है, क्योंकि रिवाइज होता रहे, कंटिन्यू रिवाइज करते रहना, एक घंटा से देना, आराम से याद हो जाएगा सब कुछ। आगे बढ़ते हैं, यहां दे रखा है जबामी उल हिकायत किसकी रचना है? जबामी उल हिकायत किसकी रचना है? मिनहाज की, नसरुद्दीन मोहम्मद औफी की, या दे रखा है तुम्हारा मलिक ताजुद्दीन की, या फिर इसामी की। राइट आंसर क्या होगा? हाँ बताइएगा। देखो देखा है जमाबी उल हिकायत, जो हिकायत है उसको हम क्या चेंज कर सकते हैं? एक बात बताइएगा, हिकायत हिफाजत, हिकायत हिफाजत कर सकते हैं ना, तो यहां पर हिफाजत कर दो, हिकायत को चेंज करके हिफाजत क्या कर लो, हिफाजत कर लो, ठीक है। हिफायत को हिकायत को हटाकर क्या कर लेते हैं, हिफाजत कर लेते हैं, क्योंकि ट्रिक हमारी बन जाए। तो हिफाजत हम किसकी करेंगे बताइएगा? मिनहाज की करेंगे, मन की हिफाजत करेंगे? बिल्कुल नहीं। मालिक की हिफाजत करेंगे? नहीं यार, मालिक तो खुद ही मालिक है, राजा है वो तो, है ना, वो लड़ सकता है। तो बात करते हैं इसामी की करेंगे, ऐसा कुछ नहीं यार। हिफाजत किसकी करोगे? नूर की, कोही नूर की। किसकी? कोही नूर की, सबसे बड़ा हीरा। तो हिफाजत किसकी करेंगे भाई? कोहिनूर की। तो बात करते हैं जमाबी उल हिकायत किसकी रचना है? नूर उद्दीन, नूर उद्दीन मोहम्मद औफी की। तो बिल्कुल याद रहेगा, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, निम्न में से किसने इल्तुतमिश को दास वंश का वास्तविक संस्थापक माना है? तो दास वंश का जो वास्तविक संस्थापक है वो किसने माना है इल्तुतमिश को? डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद ने, लैन पुल ने, या फिर आ और वा दोनों ने, या फिर इसामी ने। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आ ईश्वरी प्रसाद ने और लैन पुल, दोनों ने इसे क्या माना है? दास वंश का वास्तविक संस्थापक माना है। ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इल्तुतमिश को बगदाद के खलीफा से किस वर्ष वैधता प्राप्त हुई थी? जो बगदाद के खलीफा हुआ करते थे उनके द्वारा इल्तुतमिश को किस वर्ष वैधता प्राप्त हुई थी आपको बताना है। पहला 14 जून 1228 में, 18 फरवरी उन्नीस सौ उनतीस में, वो बारह सौ उनतीस में, या फिर 11 फरवरी सॉरी 11 मई 1230 में, या फिर 11 अगस्त उन्नीस सौ, उन्नीस सौ याद आता है, ये है क्या भाई, है ना। तो बात करते हैं 11 अगस्त 1231 में, थोड़े से 1900 मतलब गांधी पढ़ रहे हैं तो वही याद आता है, ठीक है, उन्नीस सौ उन्नीस सौ कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो बात करते हैं इल्तुतमिश को बगदाद के खलीफा से किस वर्ष वैधता प्राप्त हुई थी? तो कैसे याद करेंगे? इल्तुतमिश, किसी को मिस करना, किसी को मिस करना, हमने मिस निकाला है ना यहाँ से, तो किसी को मिस करेंगे हम, ठीक है। जब मिस करेंगे तो मान लेते हैं कोई आ, कोई बंदा डेथ हो जाती है, उसी को मिस करते हैं, है ना, डेथ हो जाती है तो मिस करेंगे। तो मिस करते हैं तो आप जानते हो जब किसी को मिस करते हैं तो पक्षियों क्या खिलाते हैं? दाना खिलाते हैं, है ना। पक्षियों क्या खिलाते हैं? दाना। पक्षियों क्या खिलाते हैं? दाना खिलाते हैं। तो यहाँ पर दाना देख लो कहाँ पे है, दो और नौ एक साथ पढ़ेंगे तो दाने पड़ेंगे, तो यही हमारा हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। ट्रिक है, थोड़ी सी ट्रिक है, अच्छी नहीं लगे तो दूसरी आप बना लेना, ठीक है। तो बात करते हैं तो right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इल्तुतमिश ने किस विद्वानों को संरक्षण प्रदान किया था? जो इल्तुतमिश है उसने किन विद्वानों को संरक्षण प्रदान किया था आपको बताना है। पहला देखा है मिनहाज उस सिराज, मलिक ताउद्दीन, या फिर देखा है और बा दोनों उल्बी। उल्बी नहीं होगा यहाँ पर, उतबी होगा, गलत दे रखा है, छपाई गलत कर रखी है, ठीक है, उतबी होगा यहाँ पर। बताओ इल्तुतमिश ने किस विद्वान को संरक्षण प्रदान किया था? तो मिनहाज उस सिराज को भी किया था और मलिक ताउद्दीन को भी किया था, मगर उतबी जो था मोहम्मद गजनबी के शासनकाल में आया था, तो इसे नहीं करेगा, ठीक है, ये तो पीछे की बात हो गई। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा और बा दोनों, है ना, आ और बा दोनों। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखो, भारत अरब नहीं है, भारत अरब नहीं है, इसे दारुल इस्लाम में परिवर्तित करना व्यावहारिक रूप से संभव नहीं है। किसका कथन है कि जो भारत है वो अरब नहीं है, जो यहां पर आके इस्लाम में परिवर्तित इसे कर सकते हो। ये किसने कहा था? ये जो कथन है वो किसका है? इल्तुतमिश का, इशामी का, उतबी का, या फिर हो जाता है बलबन का। राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इल्तुतमिश ने। किसने कहा है? इल्तुतमिश ने कहा है। ऐसे याद कर लेना कि मिस आ, मैं परिवर्तित नहीं कर पाया, ठीक है, मैं परिवर्तित नहीं कर पाया, मैं तब तक खत्म हो गया, तो मिस मैं अब भी मिस करता हूं कि मैं कर सकता था मगर नहीं कर पाया, तो हो नहीं सकता, सीधी बात ये, ठीक है, इस प्रकार से याद कर सकते हो इसे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है मकबरों का पितामह, मकबरों का पितामह किसको कहा जाता है? जो मकबरों के पितामह हैं वो किसको कहा जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को, बलबन को, इल्तुतमिश को, या फिर रजिया को? राइट आंसर क्या होगा? मकबरों का पितामह किसको कहा जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को, बलबन को, इल्तुतमिश को, या फिर रजिया को? राइट आंसर क्या होगा बताएगा भाई?
लगा दिया ना? बिल्कुल लगा दिया भाई, लगा दिया। मकबरों का पितामह किसे कहते हैं? इल्तुतमिश को, है ना, इल्तुतमिश को। मकबरे, कोई बंदा जब खत्म हो जाता है तभी तो उसके मकबरे बनवाते हैं, तो क्या करेंगे? मिस करेंगे उसे, मिस। और जो लोग मिस करते होंगे वही क्या होगा? पितामह हो जाएगा, है ना। मतलब जो इस लोगों को ज्यादा मिस करेंगे वही हो जाएगा। तो बिल्कुल याद कर लोगे आराम से, ऑप्शन नंबर सा इल्तुतमिश, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो रखा है ऐबक ने सिंध के गवर्नर क्वाचा से किसका विवाह किया? जो ऐबक था, कुतुबुद्दीन ऐबक था, उसने सिंध के गवर्नर हुआ करता था, गवर्नर राजपाल को कहते हैं। गवर्नर क्वाचा से किसका विवाह किया था ये आपको बताना है। पहला पुत्री का, बहन का, भतीजी का या फिर भांजी का। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी जो बेटी थी उसका विवाह तो इल्तुतमिश से कर दिया, तो अब ये तो होगा नहीं भाई। पहले ऑप्शन ये रखा है कि पुत्री लगा दो, मगर ये गलत होगा क्योंकि इल्तुतमिश से इसका बेट, उसकी बेटी का विवाह हो गया था। तो बात करते हैं ऐबक ने सिंध के गवर्नर क्वाचा से किसका विवाह किया था, तो वह करेगा अपनी बहन का। किसका? बहन का करेगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दिल्ली के क्वाचा उल कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया था। क्वाचा नहीं है, गलती से। दिल्ली के कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? ये हमने पहले ही देख, देख रखा है किसने करवाया था, गौरी ने, इल्तुतमिश ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने या फिर गजनबी ने। तो राइट आंसर क्या होगा? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ढाई दिन का झोपड़ा इसने बनवाया था अजमेर में, ठीक है, और कुतुब मीनार भी इसने बनवाई थी, है ना, दिल्ली में कुतुब मीनार। और वही बात करते हैं, ढाई दिन का झोपड़ा हो गया, और कुब्बत इस्लाम मस्जिद जो है दिल्ली में वो भी इसी ने बनवाई थी, है ना। तो ये तीनों की तीनों इसने बनवाए थे। ये हम आगे देखेंगे डिटेल में, आगे हम डिटेल में देखेंगे जब हम आपको थ्योरी वाइज पढ़ाएंगे। अभी इसी वीडियो में थ्योरी वाइज मिलेगा आगे लास्ट में, कुछ पॉइंट्स बचे हुए हैं, अगर वो थोड़ा सा देख लोगे तो आपके माइंड में फिक्स हो जाएगा कि हाँ इस प्रकार से इसकी थ्योरी थी। बात करते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक के माता पिता निवासी थे। कुतुबुद्दीन जो ऐबक था उसके माता पिता कहाँ के निवासी थे, ये आपको बताना है। तुर्कमेनिस्तान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान। तो बाकी जो पहले के गजनबी वगैरह हो जाते हैं वो तो अफगानिस्तान के थे, मोहम्मद गौरी। मगर जो जो था कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो कहाँ का था, इसके माता पिता वो तुर्कमेनिस्तान के थे, तुर्किस्तान के, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा क्योंकि एक तुर्की शासक था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है ग्यारह सौ सत्तानवे ईस्वी में इल्तुतमिश को गुलाम, इल्तुतमिश को गुलाम को रूप में खरीदा था, गुलाम के रूप में होना चाहिए था, गुलाम के रूप में खरीदा था। तो किसने खरीदा था ये आपको बताना है। ग्यारह सौ सत्तानवे ईस्वी में इल्तुतमिश को गुलाम के रूप में खरीदा था। अभी आपको बताया था किसने खरीदा था, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, क्योंकि यही क्या होता है बाद में अपनी बेटी की जो शादी होती है वो कुतुब इल्तुतमिश से करवा देता है, ठीक है। आगे देखते हैं किसने कहा कि, रुकिएगा थोड़ा सा, हम्म। किसने कहा कि कुतुबुद्दीन अपनी प्रजा को, कुतुबुद्दीन अपनी प्रजा को समान रूप से न्याय प्रदान करता था और अपने राज्य की शांति और समृद्धि के लिए प्रयत्नशील था? ये किसने कहा था, ये आपको बताना है। हसन निजामी ने, बहीमुल्ला ने, मिनहाज ने या फिर मोहम्मद गौरी ने? राइट आंसर क्या होगा भाई, बताइएगा, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल हसन निजामी ने। राइट आंसर हसन निजामी ने यह कहा था कि कुतुबुद्दीन कुतुब कुतुबुद्दीन अपनी प्रजा को समान रूप से न्याय प्रदान कराता है और अपने राज्य की शांति और समृद्धि के लिए प्रयत्नशील है। ये किसने कहा था? हसन निजामी ने कहा था। इसीलिए जो उसकी प्रजा थी वो हंसती थी, है ना, याद रखेंगे। प्रजा कैसी थी? हंसती थी। और हसन निजामी बिल्कुल आपको याद रखने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और इसे लाख बख्श भी कहा जाता था। कुतुबुद्दीन ऐबक जो था उसे लाख बख्श भी कहते थे। अब इसे सॉरी लाख बख्श होगा, लाख बख्श कहते क्यों थे, इसी से निकलेगा। कुतुबुद्दीन अपनी प्रजा को समान रूप से न्याय प्रदान करता था और अपनी राज्य की शांति और समृद्धि के लिए प्रयत्नशील था और अपने राज्य के जो लोग थे, प्रजा थी, उन्हें दान भी बहुत सारे लोगों को दिया करता था, इसीलिए इसे लाख बख्श भी कहा जाता था। क्या? इसीलिए इसे लाख बख्श भी कहा जाता। क्वेश्चन बन सकता है कि लाख बख्श किसे कहा जाता है, तो कुतुबुद्दीन ऐबक को ही कहा जाता है, ठीक है। आगे देखो, क्वेश्चन दे रखा है, किसने कहा कि मोहम्मद गौरी चौहान था, सॉरी किसने कहा कि मोहम्मद गौरी चाहता था। ये लाइट थोड़ी सी दिक्कत करती है, ठीक है, यहाँ पे पड़ती है तो थोड़ा दिखता नहीं है, है ना। बात करते हैं, किसने कहा कि मोहम्मद गौरी चाहता था ऐबक भारत में उसका उत्तराधिकारी बने। तो कौन चाहता था आपको बताना है। किसने कहा कि मोहम्मद गौरी चाहता के चाहता था ऐबक भारत में उसका उत्तराधिकारी बने, कौन, किसने ये कथन कहा है ये आपको बताना है। प्रिय हबीबुल्ला ने, या फिर दे रखा है डॉक्टर आसे डॉक्टर आशीर्वादी लाल श्री श्री श्रीवास्तव ने, या फिर और व दोनों ने, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा?
ये प्रोफेसर हबीबुल्ला, ठीक है। आगे डॉक्टर आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव, राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। ये हमारा चैप्टर तो थोड़ा क्लोज हो गया, ठीक है। एमसीक्यू आपने देख लिए, इनकी थ्योरी वाइज थोड़ा देख लेना, थोड़ा थ्योरी वाइज देख लेना, इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखो जो बनेंगे, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत कम दे रखे हैं इसमें, इसमें बहुत कम क्वेश्चन है, थोड़ी थ्योरी वाइज आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा अलग से आएगा, क्योंकि पांच नंबर आएंगे यहाँ से, पांच क्वेश्चन मिनिमम तो तीन क्वेश्चन आना ही आना है, पांच से तीन क्वेश्चन आना है हर हर टॉपिक से, पांच से तीन क्वेश्चन, इसलिए डीपली पढ़ा रहा हूं आपके लिए क्योंकि एक भी क्वेश्चन बाहर ना जा पाए, ठीक है। तो बढ़ते हैं, थोड़ी थ्योरी देख लेना, अच्छा है आपके लिए भी आगे के लिए। तो बात करते हैं, देखो थोड़ा बोर्ड पे चलते हैं, ठीक है, व्हाइट बोर्ड पे चलते हैं, ब्लैक बोर्ड पे, जो कि आपको साफ दिखाई दे। हाँ तो ये फिर देखिएगा, ठीक है, ब्लैक मामला ब्लैक बोर्ड पर आ गया जो कि आराम से आपको बिल्कुल साफ दिखे, ठीक है। तो बढ़ते हैं, देखो बात करते हैं सबसे पहले गुलाम वंश में आपको याद क्या होना चाहिए, प्रथम शासक और अंतिम शासक, ठीक है। प्रथम शासक कौन था? ऐबक ही था, कुतुबुद्दीन ऐबक। अंतिम शासक कौन था? कैकूबाद। कैकूबाद भी दे देगा, कभी कभी आपको कैमूर्स देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा? कैमूर्स। बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी कभी कैकूबाद देखने को मिलेगा और कभी कभी तुम्हें क्या मिलेगा? कैमूर्स देखने को मिलेगा। तो प्रथम शासक और अंतिम शासक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब दिल्ली सल्तनत की स्थापना है तो आपको पता ही है ये, ठीक है। दिल्ली सल्तनत की स्थापना शुरू हुआ है तो 1200 कब? 1206 से स्टार्ट होगा। मैंने बताया इसको घुमाकर उल्टा कर देना, तो 1290 में क्या हो जाएगा? गुलाम वंश का हो जाएगा अंत, ठीक है। 1290 में क्या हो जाएगा? गुलाम वंश का अपना हो जाएगा अंत। आगे देखते हैं, वही बात करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा डीपली थोड़ा सा देखेंगे जो कि एग्जाम में आपको देखने को मिले, ठीक है। तो बात करते हैं, इसने अपनी राजधानी बनाई थी। राजधानी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। राजधानी जो कुतुबुद्दीन ऐबक था उसने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो लाहौर में बनाई थी। कहाँ पर? लाहौर में। और लाहौर में ही क्या कर दिया था? दफना दिया गया था, है ना, दफनाया गया था। लाहौर में ही से क्या गया था? दफनाया गया था। वही बात करते हैं इसकी मृत्यु कैसे हुई? मृत्यु हुई चौगान खेलते हुए। कैसे? चौगान खेलते हुए। किससे हुई भाई? घोड़े से गिरकर हुई, है ना, घोड़े से गिरकर हुई। और कब हुई, है ना, घोड़े से गिरकर हुई, लाहौर में दफनाया गया। कब हुई? तो आपको पता है चार पैर चार वर्ष के बाद चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? 1210 ईस्वी में इसकी क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है, है ना। ये यहां से क्वेश्चन बनेंगे। और देखो अब तो यहाँ तो यहाँ से जो इंपोर्टेंस था इसका तो हो जाता है, ठीक है। थोड़ा सा आप देखो यहाँ पर अगले, इसने निर्माण कौन कौन से करवाए थे, कौन से निर्माण, इसने जो निर्माण करवाता है, पहला हो जाता है अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा हो जाता है, जो कहां पर है, अजमेर में, अजमेर राजस्थान, ठीक है। वही बात करते हैं, एक और करवाता है ये किसके, जिसका होता है कुब्बत उल इस्लाम, कुब्बत उल इस्लाम एक मस्जिद होती है, इसका निर्माण कहां करवाता है ये, दिल्ली में करवाता है, ठीक है। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो आपके एमसीक्यू में नहीं दे रखा था उसकी ओर बढ़ते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं वो अपना क्या हो जाता है, वो हो जाता है कुतुब मीनार। कुतुब मीनार का निर्माण भी यही करवाता है, ठीक है, कहां पर, दिल्ली में। कुतुब मीनार का निर्माण कौन करवाता है, यही करवाता है। ये सिर्फ इसको एक मंजिल बना पाता है, एक मंजिल बना पाता है, इसकी फिर क्या हो जाती है, चार वर्ष के बाद मृत्यु हो जाती है। फिर यही कुतुब मीनार को निर्माण को पूरा कौन करवाता है, ये एक मंजिल बनवा पाता है, इसकी मृत्यु हो जाती है, निर्माण कार्य वहीं रुक जाता है। उसके बाद इसका दामाद आता है, इसका दामाद कौन, इल्तुतमिश। इल्तुतमिश आता है, वह इसका निर्माण कर देता है चार मंजिल, ठीक है, चार मंजिल बनवा देता है, ठीक है, कौन, इल्तुतमिश। उसके बाद यही जो कुतुब मीनार है वो बिजली के बिजली के कारण, कहते हैं ना बादली बिजली जो होती है, इस कुतुब मीनार पर गिर जाती है और इसका जो ऊपर जो चौथी मंजिल थी वो ध्वस्त हो जाती है, ठीक है, टूट जाती है। उसके बाद आता है फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक करवाता है इसको पूरा और ये बनवा देता है पांच मंजिल। तो अगर आपसे पूछ ले कि कुतुब मीनार कितनी मंजिल है तो पांच मंजिल है। पहले किसने एक मंजिल बनवाई थी, इल्तुतमिश ने, फिर इसकी मृत्यु हो जाती है। फिर उसका दामाद आता है इल्तुतमिश, जो चार मंजिल बनवा देता है, तैयार, तैयार करवा देता है। उसके बाद बिजली के कारण जो ऊपर का हिस्सा होता है वह ध्वस्त हो जाता है। उसके बाद फिरोज शाह तुगलक जो आता है इसे पांच मंजिल बनवा देता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये कुतुब मीनार से संबंधित बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब थोड़ा डिटेल में देखेंगे। देखो अगले पेज पे सबसे पहले कौन था, ऐबक लिखो, कुतुबुद्दीन मत लिखो, ठीक है, सीधे ऐबक लिख देते हैं, सीधे ऐबक, ऐबक। उसके बाद उसका बेटा आता है आराम शाह। कौन, आराम शाह। आराम शाह की मृत्यु कौन करवाता है, इसका दामाद कौन, इल्तुतमिश।
सबसे पहले गद्दी पर कौन बैठा? ऐबक। उसके बाद उसका बेटा आराम शाह। आराम शाह की मृत्यु कौन करवा देता है? उसका दामाद इल्तुतमिश। और गद्दी पर क्या बैठ जाता है? इल्तुतमिश आकर बैठ जाता है, है ना। अब इल्तुतमिश गद्दी पर बैठा हुआ है, ठीक है। इल्तुतमिश क्या है? गद्दी पर है बैठा हुआ भाई, ठीक है। अब ये इल्तुतमिश जो है वो अपनी राजधानी, क्योंकि उसने लाहौर बनाई थी ऐबक ने, अब ये अपनी राजधानी लाहौर से स्थानांतरित कहाँ कर देता है? बना देता है अपनी राजधानी दिल्ली। पूछ लेगा कि इल्तुतमिश ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो वह बनाई थी भाई दिल्ली में। कहाँ बनाई थी? वह बनाई थी भाई दिल्ली में, ठीक है। और इसने देखो कुतुब मीनार का निर्माण पूरा करवा दिया, ठीक है भाई। वही बात करते हैं, इसने इक्ता प्रणाली, कौन सी इक्ता प्रणाली जो होती है यही शुरू करवाता है। और चालीसा आ, कह सकते हैं, उसका नाम क्या था, चालीसा ही है कोई, ठीक है, नाम हो जाता है तुर्कान ए चिल्हेगानी, ठीक है, रुकिएगा, तुर्कान ए चिल्हेगानी कौन था? तुर्कान, तुर्कान ए चिल्हेगानी, तुर्कान ए चिल्हेगानी जो होता है चालीस चालीस गुलामों की एक गठन होता है। इसको निर्माण कौन करवाता है? इल्तुतमिश करवाता है। और इसे खत्म कौन करवा देता है? फिर इसे खत्म आगे करवा देता है कौन? बलबन। बलबन इसे क्या कर देता है? खत्म करवा देता है, ठीक है। और बलबन ही क्या करता है? लोह रक्त नीति की भी अपनाता है बलबन, ठीक है। तो बात करते हैं यहां से इतना हो गया इल्तुतमिश से। इल्तुतमिश से इतना पूछता है इसने कौन कौन चलाए, और हाँ इसने एक सिक्के भी चलाए थे, एक टंका था और एक जीतल था। टंका और जीतल। जीतल जो हुआ करता था वो कांसे का था, और टंका जो था वो किसका था? चांदी का था। इसने शुद्ध कह सकते हैं, शुद्ध टंका और जीतल, ठीक है, सिक्के चलवाए थे दिल्ली सल्तनत में सबसे पहले इसी ने, ठीक है। तो ध्यान रखना, टंका चांदी का था और जीतल कांसा का था। तो यहां से क्वेश्चन बन जाते हैं। अब आगे देख लेते हैं और भी, ठीक है, थोड़ा सा। अब इसका एक बेटा होता है मिस्का, इल्तुतमिश का, इल्तुतमिश का बेटा होता है, ठीक है, इसका नाम होता है, इसका नाम क्या था, आ, रुकनुद्दीन। कौन था? रुकनुद्दीन। रुकनुद्दीन फिरोज होता है। कौन? रुकनुद्दीन फिरोज। रुकनुद्दीन फिरोज क्या होता है? उसका बेटा होता है। अब इसकी मृत्यु कौन करवा देता है? इसकी मृत्यु करवा देती है इल्तुतमिश की बेटी, कौन? रजिया सुल्तान। बस यहीं तक आना था, भी बहुत इंपॉर्टेंट है ना ये। रजिया सुल्तान।
रजिया सुल्तान, सॉरी, जो इसकी मृत्यु कर देते हैं वो मिस कहाँ का था? तुर्की का था, तुर्क था। तो तुर्की इस, तुर्क जो होते हैं इसकी मृत्यु करते हैं, ये नहीं करवाती, तुर्क करते हैं, ठीक है। तुर्क जो अमीर होते हैं वो इसकी मृत्यु कर देते हैं और उसके बाद गद्दी पर कौन बैठती है? रजिया सुल्तान बैठती है। इसी को कहते हैं प्रथम सुल्तान, प्रथम महिला सुल्तान। प्रथम महिला सुल्तान किसे कहा जाता है? सॉरी, प्रथम महिला सुल्तान, प्रथम महिला जो सुल्तान थी वो कौन हो जाती है? वो हो जाती है Razia Sultan. Very very important है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसकी जो शादी होती है, इसकी जो शादी होती है वो होती है अल्तुनिया से। अल्तुनिया, अल्तुनिया से इसकी शादी हो जाती है, ठीक है। फिर उसके बाद इसकी मृत्यु करवा देते हैं। रजिया सुल्तान की क्या जाती है? रजिया सुल्तान की करवा देते हैं मृत्यु, ठीक है। रजिया सुल्तान की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद एक बहराम शाह गद्दी पर बैठता है। उसके बाद कौन बैठता है? बहराम शाह। बहराम शाह बैठ जाता है गद्दी पर, ठीक है। बहराम शाह बैठ जाता है किस पर? गद्दी पर। बहराम शाह गद्दी बैठता है। फिर उधर बलबन जो होता है, ठीक है, बलबन होता है, इसी में है, आपने सब, सब कुछ देखा है। बलबन आता है, फिर बलबन आता है तो बलबन अपनी बेटी की शादी किससे करता है? बलबन जो होता है अपनी बेटी की शादी जो करता है वो करता है नसीरुद्दीन महमूद से। किसने? नसीरुद्दीन महमूद से। नसीरुद्दीन महमूद से बलबन जो होता है अपनी बेटी की शादी करवा देता है। इधर लग देते हैं बलबन। बलबन ने अपनी बेटी की जो शादी करवा देता है कौन? नसरुद्दीन से। और नसरुद्दीन एक ऐसा शासक हो जाता, हो जाता होता है जो टोपी सीकर, किसको? टोपी सीकर, सब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, टोपी सीकर जीवन यापन करता है, जीवन यापन करता है। ये बंदा जो होता है वो टोपी सीकर अपना जीवन यापन करता है, ठीक है। अब इसके द्वारा जो होता है बहराम साहब, बहराम साहब की मृत्यु हो गई और अब कौन बैठ गए? नसरुद्दीन गद्दी पर बैठ जाते हैं। अब नसरुद्दीन गद्दी पर कौन बैठालता है? बलबन बैठालता है। अब उसके बाद जो बलबन है वो गद्दी पर बैठेगा। अब गद्दी पर कौन बैठा? बलबन। गद्दी पर कौन बैठता है? बलबन बैठता है। यही तुर्क ए वो चलेगा चिल्हागानी था, ठीक है, जो चिल्हागानी थी उसको ये समाप्त कर देता है, ठीक है। जो चिल्हगानी होता है जो मिस्र ने तैयार की थी वो उसको क्या कर देता है? खत्म कर देता है। और जो बलबन है उसको उलूग खां की उपाधि मिलती है, अब उलूग खां की उपाधि देता कौन है? उलूग खां की जो उपाधि थी वो देता कौन है? तो यही नसरुद्दीन महमूद जो था इसका दामाद है, वो इन्हें उलूग खां की उपाधि दे देता है, ठीक है। अब नसरुद्दीन बलबन यहां पर बैठा हुआ है। नसरुद्दीन क्या है? बलबन यहां पर बैठा हुआ है। उसके बाद करते हैं ये सिजदा और पैबोस भी यही चलाता है। कौन? सिजदा और पैबोस, सिजदा और एक पैबोस, सिजदा और पैबोस यही चलाता है, ठीक है। और बात करते हैं ये एक नवरोज त्योहार होता है, नब नवरोज त्योहार, नवरोज त्योहार भी यही चलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जाम में। नवरोज त्योहार भी क्या करता है? यही चलाता है। लोह और रक्त की नीति, लोह और रक्त की नीति यही अपनाता है, ठीक है। लोह और रक्त की नीति भी क्या करता है? यही अपनाता है, ठीक है। लोह और रक्त की नीति भी यही अपनाता है। वही बात करें बलबन के जो प्रसिद्ध कवि होते हैं वो हो जाते हैं अमीर हसन और अमीर खुसरो। इसके दरबार में कौन रहते हैं बलबन के? अमीर हसन और अमीर खुसरो। यही क्या पहुंचेंगे? खिलजी वंश में आगे पहुंचने वाले हैं। तो बस इतना ही है। और अंतिम शासक फिर अपना आ जाता है कौन? अंतिम शासक बीच में छोड़ दिया मैंने बहुत सारे, वो सब बेकार हैं। अंतिम शासक जो आता है वो आ जाता है कैमूर या कैकूबाद, ठीक है। बस इतना ही फैक्ट्स है। इतना अगर आप याद कर लोगे तो मेरा मानना है कि आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं बचने वाला, ठीक है। एक भी क्वेश्चन नहीं बचेगा, बस इतना ही याद कर लेना आप जितना है। कैमूर, कैकूबाद, ठीक है भाई। स्क्रीनशॉट सभी के ले लिए होंगे आपने, और पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन दे रखा है, ठीक है। बस इतना ही क्वेश्चन बनेगा, यहाँ से बनेगा तो यहाँ से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं बनने वाला आपका, ठीक है। बस इतना ही लिख लेना अच्छे प्रकार से, ठीक है भाई। तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को कर देना है सब्सक्राइब, ठीक है। और फिर अगले जो हमारा आने वाला है वो कौन सा होगा देख लो एक बार। अच्छा, तो इसी में भाग डिवाइड कर रखे हैं, कोई बात नहीं, हमने अभी पढ़ ली है, ठीक है, कोई बात नहीं, अभी पढ़ ली है। अगले क्या होगी, हमें सहूलियत हो जाएगी, ठीक है। मतलब अगले जो आने वाला है वो इल्तुतमिश आने वाला है। इल्तुतमिश हमने पढ़ ही लिया सब कुछ, ठीक है। तो अब जो क्वेश्चन लगाएंगे बहुत ही शॉर्ट हो जाएंगे वो कल, ठीक है। कल तो फिर मिलेंगे अगले नेक्स्ट क्लास की ओर, और कल हमारा हो जाएगा इल्तुतमिश देख लेंगे, और नेक्स्ट पॉइंट जो हो जाएगा अपना कौन सा हो जाएगा, रजिया सुल्तान, ठीक है। दोनों को देखेंगे कंटिन्यू, रजिया और दो, ठीक है। कल आपको दो वीडियो मिल जाएंगी। तो फ्रेंड लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस करना, क्योंकि एग्जाम में भाई धुआं धुआं करके आना है, ठीक है। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।